29 नवंबर से जिले में चल रहे धान उपार्जन का कार्य 20 जनवरी को समाप्त हो गया है। इस वर्ष 18,236 कृषकों ने धान बिक्री के लिए अपना पंजीयन कराया था, जिसमें से तेरह हजार सात सौ उनचास कृषकों के द्वारा सात लाख पच्चीस हजार बहत्तर क्विंटल धान बेची जा चुकी है। 22 जनवरी से जिले में बारिश का दौर शुरू हो चुका है। शनिवार को मौसम ने करवट ली और शाम से ही बूंदाबांदी का दौर चलता रहा। बारिश से धान को बचाने के लिए समितियों के पास संसाधनों की कमी है। ऐसे में परिवहन की सुस्त रफ्तार भी धान पर संकट उत्पन्न कर रही है। लगातार कमी के कारण अधिकांश समितियों में नीचे रखी बोरियों में धान अंकुरित भी होने लगी है। परिवहन ठेकेदार की लापरवाही को देखते हुए अब तक उसके विरुद्ध पाँच लाख रुपए का अर्थदंड भी प्रस्तावित किया जा चुका है।